चलिए दोस्तों, आपका मोस्ट welcome हमारे चैनल में। तो क्या हाल चाल है जनाब, बढ़िया? <laughs> I hope सब अच्छे होंगे। दोस्तों, रेड लाइट एरिया, प्रोस्टिट्यूट, देह व्यापार, ये सब कुछ ऐसे शब्द हैं जिन्हें सुनने के बाद आज भी सबके कान खड़े हो जाते हैं। महिलाओं की स्वतंत्रता की बात करने वाले भी लोग इस मुद्दे पर खुलकर नहीं बोल पाते। ये सैकड़ों सालों से दुनिया के हर कोने में चल रहा है और चलता रहेगा। दोस्तों, आज के हम अपने इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं भारत के 10 सबसे हाईटेक रेडलाइटarea, यानी कि जहां लड़कियां करती हैं देह व्यापार। नंबर 1, मुंबई का कमाठीपुरा। यह है देश का सबसे पुराना रेडलाइटarea, जिसकी शुरुआत सन 1795 से ही हो गई थी। कहा जाता है कि जब देश अंग्रेजों का गुलाम था उस समय यहाँ गोरे मौज मस्ती करने आते थे। रात दिन यहाँ की लड़कियों के साथ मस्ती मारते थे। बताया जाता है कि इस इलाके में निर्माण क्षेत्र में काम करने वाली कुछ महिलाओं ने यहाँ देह व्यापार का धंधा शुरू किया था, जिसके बाद से इन महिलाओं को अंग्रेजों का भी पूरा साथ मिला और ये एरिया रेड लाइट क्षेत्र में बदल गया। आज हालात ये हैं कि यहाँ तकरीबन 2 लाख औरतें जिस्म का धंधा करती हैं, अपने जिस्म को पैसे लेकर किसी और को सौंप देती हैं और करने देती हैं जो उनके खरीदार का मन करता है। नंबर 2, कोलकाता का सोनागाछी। दोस्तों, इसके बारे में किसे नहीं पता होगा। एक समय वेश्यावृत्ति में सोनागाछी को एशिया का सबसे बड़ा इलाका कहा जाता था। अनुमान के मुताबिक यहाँ कई बहुमंजिला इमारतें हैं जहाँ करीब 11,000 वेश्याएं देह व्यापार में लिप्त हैं। उत्तरी कोलकाता के शोभा बाजार के समीप स्थित चितरंजन एवेन्यू में स्थित इलाके में वेश्यावृत्ति से जुड़ी महिलाओं को बाकायदा लाइसेंस दिया गया है। यहाँ इस व्यापार को कई तरह के समूह चलाते हैं जिन्हें एक तरह से गैंग कहा जाता है। एक अनुमान के मुताबिक इस स्लम में 18 साल से कम उम्र की करीब 12,000 लड़कियां सेक्स व्यापार में शामिल हैं। एक सर्वे के मुताबिक बाहर से जो कोलकाता आता है उसमें से 20% लोग सोनागाछी में रात गुजारने जरूर जाते हैं। नंबर 3, दिल्ली का जीबी रोड। देश की राजधानी दिल्ली और दिल्ली के बीचों बीच जीबी रोड, जिसे लोग लाहौरी गेट के नाम से भी जानते हैं, यहाँ भी हजारों की संख्या में लड़कियां अपने जिस्म का सौदा करती हैं, अपने जिस्म को दूसरों के हवाले करती हैं। कई बार पुलिस का छापा भी पड़ा है यहाँ पर, लेकिन कुछ भी नहीं बदला। कहानी जस की तसी है। यहाँ भी एक साथ 3 से 4 गलियां हैं जहां तकरीबन 15,000 की संख्या में लड़कियां रहती हैं। इनमें से कुछ नेपाली भी हैं। जीबी रोड में अक्सर रात को महफिल सजती है, जिस्म का भूख मिटाने वाले लोग यहां आकर रात भर अपना प्यास बुझाते हैं। इस इलाके का भी अपना इतिहास है। बताया जाता है कि यहाँ मुगल काल में कुल 5 रेडलाइटarea यानी कोठे हुआ करते थे। अंग्रेजों के समय इन पांचों क्षेत्रों को एक साथ कर दिया गया और उसी समय इसका नाम जीबी रोड पड़ा। जानकारों के मुताबिक देह व्यापार का यहाँ सबसे बड़ा कारोबार होता है और यहाँ नेपाल और बांग्लादेश से बड़ी संख्या में लड़कियों की तस्करी करके कोठों पर लाया जाता है। यहाँ एक ही रूम में कई छोटे छोटे केबिन बने रहते हैं जहां ये लड़कियां जिस्म का आनंद अपने ग्राहकों को देती हैं। नंबर 4, वाराणसी का शिवदासपुर। दोस्तों, वैसे तो ये शहर हिंदुओं का सबसे पवित्र स्थान माना जाता है, लेकिन आज भी यहाँ कई सालों से चोरी छुपे चल रहा है महिलाओं के जिस्म का धंधा। सबसे पहले तो इस तरह का धंधा शहर के शिवदासपुर एरिया में ही होता था, लेकिन आजकल वाराणसी के दाल मंडी इलाके में भी ये काम फुल ऑन चालू है। यहाँ की लड़कियां अपने घर के छतों से यहाँ आने वाले लोगों को बुलाती हैं, इशारा करती हैं, अपने कपड़े को उतार कर उनके मन को उत्तेजित करती हैं। साथ ही शिवदासपुर की लड़कियां यहाँ के तंग गलियों में घर के बाहर खड़ी होकर अपने ग्राहकों को उसी पारंपरिक तरीके से रिझाती नजर आती हैं जैसे एक समय यहाँ चलने वाले कोठे में पारंपरिक रूप से चलन में था। नंबर 5, बिहार के मुजफ्फरपुर का चतुर्भुज। दोस्तों, बिहार का ये मुजफ्फरपुर इलाका राज्य के बड़े रेड लाइट इलाकों में से एक है। बताया जाता है कि उत्तरी बिहार का ये सबसे बड़ा रेड लाइट इलाका है। शाम के वक्त यहाँ की लड़कियां सज संवर के अपने कस्टमर को अपनी बाहों में भरने का काम करती हैं। अच्छा जनाब, वीडियो में आगे बढ़ने उससे पहले जरा ये बताइए ना कि आप किस देश के निवासी हैं। <laughs> बताइए बताइए। नंबर 6, इलाहाबाद का मीरगंज। ये एक और शहर यूपी का। इलाहाबाद के मीरगंज में भी काफी सालों से जिस्म का धंधा उफान पर है। यहाँ न सिर्फ रातों का बल्कि दिन में भी लड़कियों के लिए लड़कों के लाइन लगे रहते हैं। सुबह से शाम तक यहाँ लोग अपने जिस्म का प्यास बुझाने आते हैं। लड़कियों के साथ हम बिस्तर होते हैं। नंबर 7, ग्वालियर का रेशमपुरा। दोस्तों, मध्य प्रदेश का ये बड़ा शहर कई चीजों के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन न चाहते हुए भी आजकल लोग इस शहर को रेशमपुरा के लिए भी जानने लग गए हैं। नंबर 8, नागपुर का गंगा जमुना। महाराष्ट्र का बड़ा शहर नागपुर और नागपुर के बीचों बीच गंगा जमुना। इस एरिया में भी तकरीबन 5000 औरतें जिस्म का धंधा करती हैं। अपने कस्टमर को अपनी हाफ न्यूड जिस्म दिखाकर अपने पास बुलाती हैं। नंबर 9, पुणे का बुधवार पेठ। नाम से ये मत समझिएगा कि यहाँ जिस्म का धंधा सिर्फ बुधवार को होता है। यहाँ भी हजारों की संख्या में नेपाली लड़कियां करती हैं ये धंधा। नंबर 10, मेरठ का कबाड़ी बाजार। दोस्तों, यूपी का एक और शहर जो कि दिल्ली के नजदीक है और यहाँ भी होता है रात दिन जिस्म का धंधा। लड़कियां इशारा करके बुलाती हैं अपने ग्राहकों को और जवान लड़के आ जाते हैं अपने जिस्म की आग बुझाने। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया होगा। साथ ही दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो पर कोई राय देनी है तो आप हमें कमेंट करके अपना फीडबैक दे सकते हैं। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए रोज इस तरह के वीडियो बनाते रहते हैं। दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा, मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए take care and bye bye.